अगर आप OnePlus 11 पहले से यूज़ कर रहे हो तो क्या आपको OnePlus 12 में स्विच करना चाहिए या फिर अगर आप OnePlus 12 परचेस करने का सोच रहे हो तो इस वीडियो को एंड तक देख लो क्योंकि OnePlus 11 का भी option फिलाल मार्केट में अविलिबल है तो इन दोनों में से कौन सा फोन आपको परचेस करना चाहिए लेट्स फाइंड आट इन इस वीडियो तो पिरना टाइम वेस किए पढ़ते हैं वीडियो की तरह सबसे पहले शुरुआत करते हैं इनके प्राइजस से तो एक OnePlus 12 आता है अराउंड 60,000 रुपीज में और ये फोन फिलाल आपको मिल रहा है 48,000 रुपीज के आसपास यानि कि अगर आप इस फोन की तरफ जाते हो तो आपके 12,000 रुपे बच सकते हैं सबसे पहले बात करें इनके डिजाइन की तो इनकी जो डिजाइन लेंगविज है ये लगबग लगबग आपको सेम ही मिलती है आपको कुछ इस तरीके का कैमरा मॉडियूल मिल जाता है हलाकि अगर आप दोनों ही फोन को साइट बास साइट देखते हो तो बाई वन प्लस 12 थो सा जादा प्रीमियम लगता है यहाँ पर आपको जो कैमरा मॉडियूल मिल रहा है ये भी आपको एक प्रीमियम साइज एड एक काफी बड़ा सा कैमरा मॉडियूल मिल रहा है वहीं ये एस कंपेर्ट तो इसके थोड़ा सा चोटा है इसके अलावा as such कोई changes नहीं है अब अगर दोनों ही phones की in-hand feel बताऊं तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता दू दोनों phones सेम जरूर दिख रहे होंगे लेकिन OnePlus 12 का size जादा बड़ा है as compared to OnePlus 11 OnePlus 11 की height आती है 6.42 inches वहीं इसकी है 6.47 inches width की बात करूँ तो 2.92 inches की width इसकी है इसकी 2.98 inches है and maybe आपको height notice नहीं हो लेकिन अगर आप दोनों ही phones को side by side पकड़ते हो तो इसकी जो width है यह definitely आपको feel होगी और पकड़ने वे ऐसे पता जलता है कि OnePlus 12 का जो display है थोड़ा सा wider है as compared to OnePlus 11 also इस phone की मोटाई भी काफी ज़ादा है 9.2 mm thickness के साथ आता है यह और यह 8.5 mm थिक आता है तो अगर आप OnePlus 11 से 12 में आते हो यह phone definitely आपको थोड़ा सा बड़ा feel होने वाला है because यह काफी ज़ादा handy है and also यहाँ पर मैं एक और चीज़ बता देता हूँ इसकी जो इस sidebar है यह इतनी आसानी से access नहीं होती मलब कि भाई मुझे थोड़ी से efforts लगाने पड़ते हैं तो यह issue तो नहीं बोलूगा लेकिन हाँ इसकी आपको अलग से आदा डालने पड़ेगी also OnePlus 11 की जो sidebar है smoothly काम करती है यह मुझे उतनी convenient नहीं लगी तो यह बाई यह चीज आप पहले से एक बार experience करके देख लेना मुझे OnePlus 11 जादा better लगा है यहाँ पर also क्योंकि phone की width कम है तो यह जादा handy feel होता है मलब ऐसा बड़ा phone feel नहीं होता यह phone क्योंकि काफी thick भी है also थोड़ा बड़ा भी है जिसकी वैसे थोड़ा बड़ा phone feel होता है दोनों का अगर आप display fingerprint sensor देखोगे तो वो भी थोड़ा सा उपर कर दिया गया है जो कि बढ़िया है convenient है कोई दिक्कत नहीं है उससे अब इस phone का weight है 205 gram यह है 220 gram तो weight से कोई भी दिक्कत नहीं है दोनों phones का in-hand feel काफी बड़िया है ऐसा कोई भी भारी feel नहीं होता है case-ways वगरा तो use करो गई अब इनके protection की बात करों तो back side पे दोनों में ही Gorilla Glass 5 मिलता है front में Gorilla Glass Victus 1 मिलता है OnePlus 11 में इसमें मिलता है Gorilla Glass Victus 2 also IP rating की भी बात करों तो IP64 यह IP65 rating के साथ आता है अब चलो बात करते हैं दोनों के display की यहाँ पे आपको मिलता है 6.7 inches का display यहाँ पे आपको मिलता है 6.82 inches का display याने की भाई आपको display का जो size है यह बड़ा मिलने वाला है viewing angle थोड़ा सा जादा मिलने यह चीज आपको ऐसे पता नहीं चले की जब दोनों को side by side पकड़ोगे तब यह चीज फील होगी आपको दोनों की display काफी जारा sharp है PPI भी यहाँ पे दोनों में अच्छी खासी मल जाती है हलांकि OnePlus 12 की PPI कम है as compared to OnePlus 11 लेकिन OnePlus 12 में एक बहुत बड़ा advantage मिल जाता है आपको वो है इनकी peak brightness का also HBM brightness की भी बात करों तो वो 1600 nits तक जाती है OnePlus 12 में वही OnePlus 11 1300 nits तक peak brightness provide करता था हलांकि देखो अगर मैं बताऊं की day to day life में आपको क्या difference मिलेगा अगर आप outdoor में phone को जादा use करते हो जादा धूप में यूज करते हो तब definitely OnePlus 12 एक better deal हो जाती है क्योंकि इसकी HBM brightness या निकी high brightness जो mode है का वहाँ पे आपको 1600 nits मिल रही यानि कि outdoor में बिलकुल भी देखने में दिक्कत नहीं होने वाली है वही OnePlus 11 काफी कम बलब 800 nits बहुत जादा कम हो जाता है जिसकी वज़े से outdoor में आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है इस phone के साथ brightness की indoor में किसी भी type की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है तो मैं overall बताऊं तो यहाँ पे सिफ brightness का ही difference है और वहाँ पे आपको जो peak brightness मिल लाई है वो है 4,500 nits जो की भाई बहुत ही कमाल का number लगता है और यह number आपको तफील होगा जब आप HDR content उसमें देखते हो तब वहाँ पे जो छोटे मूटे elements रहते हैं वो इतनी जारा brightness प्रोवाइड करते हैं आपको जो overall viewing experience है HDR viewing experience वो next level प्रोवाइड करता है OnePlus 12 हलाकि यहाँ पर मैं कुछ चीज़े point out करना चाहूंगा OnePlus 12 में अभी जो optimization है वो इतना अच्छे से नहीं हुआ है जिसकी वाज़े से यह कई बार जहाँ पर 1 Hz तक इसको जाना चाहिए 120 Hz पर स्टक हो जाता है अलगि यह सारी चीज़े दीर दीर optimize हो जाएंगी लेकिन फिलार OnePlus 11 बहुत सही तरीके से काम कर रहा है जो frame rate shift है वो काफी सही मिल जाती है मलब वो जो LTPO display है OnePlus 11 में better काम कर रहा है as comparative OnePlus 12 इसके लावा next अब बात करें इनके chipset की तो भाई यहां पे आपको Snapdragon 8 Gen 2 मिल जाता है OnePlus 11 में Snapdragon 8 Gen 3 मिल जाता है OnePlus 12 में तो देखो बिना किसी doubt के Snapdragon 8 Gen 3 बहुत ही जड़ा powerful chipset है चाहिए इनके scores एक Q22 देखो Snapdragon 8 Gen 3 बीट कर देता है Snapdragon 8 Gen 2 को जो की काफी obvious से बात हो जाती है लेकिन यहां पे भाई मैं खुले दिल से आपको बोल सकता हूँ कोई ज़रूरत नहीं है Snapdragon 8 Gen 3 की तरफ जाने के लिए अगर आपके पास already Snapdragon 8 Gen 2 वाला phone है तो और देखो देखो companies का तो काम ही है भाई अपना एक product निकाला उसको थोड़ा सब्ग्रेड करके फिर से निकाला जैसे कि Apple करता हो है वैसे भी Snapdragon 8 Gen 2 बहुत ही खतानाग processor है चाहे आप इसमें heavy gaming कर लो चाहे आप इसमें कोई भी task कर लो editing कर लो भाई बहुत सही तरीके से काम करता है also यहाँ पर मैं आपको बता दूँ अगर आप इन दोनों ही phones के अंदर gaming करते हो OnePlus 11 आपको better frame rate provide करेगा यानि कि जो overall stability है अगर आप game खेले हो वहाँ पर जो frame drop होता है, fps drop होता है वो आपको OnePlus 11 में कम मिलेगा as compared to OnePlus 12 because जो Snapdragon 8 Gen 3 है, उसके लिए जो optimization है धीरे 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 हो रहा है वो इतना अच्छे तरीके से हुआ नहीं है, because यह एकदम नया chip set है और हमने खुद के gaming experience में भी यह चीज़ देखी है even OnePlus 12 R से भी हमने compare कर रहा था, तो वहाँ पर OnePlus 12 R जारा better काम कर रहा था as compared to OnePlus 12, हलाकि यह चीज़ भी software updates की तुरू fix हो जाएगी लेकिन वो हो की, अभी है नहीं, अभी better gaming OnePlus 11 ही provide कर रहा है अब बात करें दोनों की batteries की, OnePlus 11 offer कता है 5000 mAh, यहाँ पे आपको मिलती है 5400 mAh तो भाई, definitely यहाँ पे आपको उस better battery backup मिलेगा हलाकि फिलाल इतने अच्छी तरीकी से optimize नहीं है, लेकिन जैसे ही optimization complete हो जाएगा बाकि दोनों ही phones में 100W का fast charger मिल जाता है 26 minutes में यह आपके phone को full charge कर देता है, जो की बहुत बड़ा advantage हो जाता है इसके लाव OnePlus 12 में अब आपको wireless charging मिल जाती है, जो की OnePlus 11 में नहीं मिलती है लेकिन OnePlus की wireless charging का एक बहुत बड़ा advantage है, वहाँ पे wireless fast charging मिलती है जो की पचपन minute में आपके phone को full charge कर देती है, जो की मुझे काफी पसंद आया बाकी overall बता हूँ तो भाई, 5-6 गंटे की आराम से इसमें heavy gaming कर सकते हो और अगर जारा use नहीं करते हो, तो एक से टेर दिन, दो दिन तक भी फोन जा सकता है डिपेंड करता है, आप use कैसे करते हो अपने phone को चलो ब compare कर लेते हैं के sounds को, यह है OnePlus 11 का sound यह है OnePlus 12 का sound surprisingly बाई, दोनों का sound लगभग same ही है, मुझे कोई difference नहीं फील हूँ है loudness में in speaker की quality में, दोनों ही एकदम same है, exact वही copy paste कर दिया है speaker के मामले में चलो compare कर लेते हैं इनके cameras को, OnePlus 11 offer करता है 50MP का primary, 35MP टेलेफोटो and 48MP का ultra wide angle lens, वही OnePlus 12 offer कता है 50MP का primary, 64MP का periscopic telephoto lens and 48MP का ultra wide angle lens, दोनों में यह आपको hazard blade calibration मिल जाता है, यहाँ पर मैं कुछ camera samples दिखा देता हूँ अब सबसे पहले look में तो यह photo आपको लगेगा कि OnePlus 11 ने जादा better click करी है also skin tone भी देख सकते हो, OnePlus 11 ने एकदम yellow कर दी है अब इस portrait image को भी देखो भाई, clearly OnePlus 12 ने जादा better image click करी है OnePlus 11 की image काफी hazies ही हो गई है यह कुछ और camera samples आप देख सकते हो, यहाँ मेरी आख बंद हो गई है लेकिन आप details पे नदर डालो definitely OnePlus 12 ने बहुत अच्छा काम किया अपने camera's के उपर especially जो color tones हैं, वो काफी improve का दी गई है especially dynamic range भाई, बहुत अच्छे तरीके से capture कर रहा है यह लेगिन यह तो थी outdoor की बाद, अगर आप indoor में photos click करते हो वहाँ पे OnePlus 11 जादा better photos क्लिक करता है because भाई, यह जादा light capture करता है जिसके ऐसे overall better images आपको OnePlus 11 में मिलती है तो भाई, अगर आप low light में photos click करते हो तो वहाँ पे OnePlus 11 जादा better निकल के आता है और भाई, कहीं पे भी portrait देख लो, details देख लो जादा better OnePlus 11 क्लिक कर रहे है तो भाई, low light के मामने में OnePlus 11 आगे निकल जाता है अगर overall balance color अगर आप outdoor में shoot कर रहे हो जहाँ पे बहुत जादा light है वहाँ पे OnePlus 12 जादा better है और यह same to same results इसके वीडियो के साथ भी है वीडियो भी OnePlus 11 के comparison में काफी improved कर दिए है और OnePlus 12 में overall color saturation काफी अच्छे तरीके से manage करता है OnePlus 12 as compared to OnePlus 11 so guys अगर conclusion की बात करें तो मेरे एसाब से देखो OnePlus 11 से OnePlus 12 में आना किसी भी type से worth नहीं करता है camera में improvements है हाम आना लेकिन देखो OnePlus 11 का camera भी काफी अच्छा है already और अगर OnePlus 12 के camera के भी बात करो दोनों phones similar से ही दिखते हैं also इसकी display brightness का friends मिल जाता है OnePlus 12 काफी जारा brighter हो जाता है as compared to OnePlus 11 जो की एक major upgrade हो जाता है लेकिन सिफ brightness के चक्कर में OnePlus 11 से OnePlus 12 में आना इतना जारा worth नहीं करता है chipset upgraded है लेकिन बहुत जारा powerful chipset है already OnePlus 11 का तो आने की कोई सरुवत नहीं है 12 में और हार फिलाल देखे तो जारा optimized OnePlus 11 हो जाता है तो मेरे साब से दोनों में से अगर कोई purchase कर रहे हो OnePlus 11 जादा value for money हो जाता है और अगर upgrade करने का सोच रहे हो तो भाई रुक जाओ next year जब इसका नया variant है जारेगा तब देख सकते हो and मेरे साब से OnePlus 11 एक और लेड़ी बहुत अच्छा phone है तो उसको upgrade करने की कोई सरुवत नहीं है फिलाल so guys यही था आज कमार वीडियो आई I hope ये वीडियो पसंद आओगा पसंद आए तो लाइक कर देना चैनल सब्सक्राइब कर देना hit the bell like अंदर के वीडियो उसको नोडिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे तो मैं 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 तो आख से ने एक सब्सक्राइब तब देक लिए बाबाब